नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में गर्मी छुट्टी, कक्षा आठ तक के सभी स्कूल बंद। भीषण गर्मी को देखते हुए शिक्षा विभाग ने Jharkhand के कक्षा आठवीं तक के सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों को मंगलवार से अगले आदेश तक बंद करने का निर्देश दिया है। भीषण गर्मी और लू से बच्चे बीमार न पड़े, इसको लेकर विभाग ने यह निर्णय लिया है। भीषण गर्मी के कारण लगातार बच्चे बीमार पड़ रहे थे। स्कूलों में बच्चों की संख्या भी लगातार घट रही थी। वहीं अभिभावक भी छुट्टी देने की मांग कर रहे थे। बच्चों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर न पड़े, इसे लेकर विभाग ने स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया है। सोमवार की शाम को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। हालांकि आवासीय स्कूल में यह आदेश लागू नहीं होगा, वहां पूर्व की तरह ही कक्षाएं संचालित होंगी। वहीं स्कूल के शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मियों को स्कूल जाना होगा, उन पर यह आदेश लागू नहीं होगा। शिक्षकों शिक्षकेतर कर्मियों को मिलने वाली गर्मी की छुट्टी को लेकर अलग से आदेश जारी किया जाएगा। साहेबगंज में पच्चीस घर जलकर राख, बच्ची की मौत, महिला घायल। Jharkhand के साहेबगंज जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के लाल बथानी के हाजी टोला में सोमवार की दोपहर अचानक आग लगी और आग से पच्चीस घर जलकर राख हो गए। इस दौरान घर में सो रही एक दो वर्षीय बच्ची भी झुलस कर मौत हो गई, वहीं एक महिला घायल हो गई है। बताया जाता है कि किसी एक घर से चूल्हे से निकली चिंगारी से घर जलने लगा, जिसके बाद देखते ही देखते आग ने तकरीबन दो दर्जन घरों को अपनी चपेट में ले लिया। सभी घर धू धू कर जलने लगे। काफ़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया गया। स्थानीय लोगों की माने तो इस हादसे में करीब दस लाख रुपए का नुकसान हुआ है। आग की लपटें इतनी तेज थी कि उस पर काबू पाना बेहद ही मुश्किल हो रहा था। स्थानीय लोग लगातार बोरिंग नल की मदद से आग बुझाने का प्रयास करने लगे। वहीं हादसे के बाद लोगों ने इसकी सूचना थाना प्रभारी व अग्निशमन विभाग को दी है। बोकारो पुलिस ने साइबर ठगी से बचने के लिए लोगों को दी जानकारी। पुलिस ने साइबर अपराध से बचाव के लिए आम लोगों को कई टिप्स दिए हैं। बताया गया है कि किसी अज्ञात मोबाइल नंबर से कॉल आने पर कोई निजी जानकारी साझा न करें। इंटरनेट सर्च इंजन गूगल एवं अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिए गए कस्टमर केयर या हेल्पलाइन नंबर पर भरोसा न करें। कस्टमर केयर नंबर के लिए हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट पर ही संपर्क करें। पुलिस अधीक्षक पूज्य प्रकाश ने बताया है कि किसी भी अज्ञात व्यक्ति द्वारा भेजे गए अनजान लिंक या यू आर एल पर क्लिक न करें और न ही किसी अन्य नंबर पर फॉरवर्ड करें। बैंक के यू पी आई एप्लीकेशन से संबंधित रजिस्ट्रेशन के लिए बैंक के ऑफिशियल नंबर से ही मैसेज भेजा जाता है। अनजान नंबर से लिंक आने पर न ही क्लिक करें और न ही अनजान ऐप डाउनलोड करें। वहीं साइबर अपराध के शिकार होने पर हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन जीरो पर रिपोर्ट करें।
कल्पना सोरेन ने गांडे से नामांकन दाखिल किया। गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता और Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन के नामांकन दाखिल करने के साथ ही राजनीति गर्मा गई है। सोमवार को गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने गिरिडीह के समाहरणालय स्थित निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया है। उन्होंने अपना नामांकन पर्चा इकतीस गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए निर्वाची पदाधिकारी डी एस ओ गुलाम समदानी के समक्ष दाखिल किया है। वहीं इस दौरान मुख्य रूप से Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, मंत्री बेबी देवी, बादल पत्रलेख, आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता, मिथिलेश ठाकुर, बसंत सोरेन के अलावा कई बड़े नेता शामिल हुए। वहीं नामांकन पर्चा दाखिल करने के बाद कल्पना सोरेन ने पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि न सिर्फ गांडे विधानसभा उपचुनाव बल्कि पूरे Jharkhand में इंडिया इस लोकसभा चुनाव में मजबूत उपस्थिति दर्ज कराते हुए केंद्र की मोदी सरकार को उखाड़ फेंकेगी। जैक बोर्ड बारहवीं रिजल्ट को लेकर नोटिस जारी। Jharkhand बारहवीं बोर्ड रिजल्ट जारी होने का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए बड़ी खबर है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने रिजल्ट जारी करने की तारीख और समय की आधिकारिक घोषणा कर दी है। राज्य भर में कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा में लगभग चार लाख स्टूडेंट उपस्थित हुए थे, जिनके परिणाम तीस अप्रैल को घोषित कर दिए जाएंगे। जैक बारहवीं की तीनों स्ट्रीम आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस और वोकेशनल के रिजल्ट एक साथ जारी करेगा। बोर्ड द्वारा जारी नोटिस में लिखा है कि Jharkhand अधिविद्य परिषद रांची द्वारा आयोजित वार्षिक इंटरमीडिएट परीक्षा दो हज़ार चौबीस के परीक्षा फल का प्रकाशन दिनांक तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को सुबह ग्यारह बजे जैक सभागार में किया जाना है। हेमंत सोरेन की जमानत पर ई डी को नोटिस, छह मई को होगी सुनवाई। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ई डी को नोटिस जारी किया है। मामले में अगली सुनवाई छह मई को होगी। हाई कोर्ट द्वारा ई डी गिरफ्तारी के खिलाफ दाखिल याचिका पर फैसला सुनाए जाने में देरी को लेकर हेमंत सोरेन की ओर से सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई है। बता दें, ई डी ने हेमंत सोरेन को इकतीस जनवरी की रात को गिरफ्तार किया था। उन पर रांची के बड़गाई अंचल की आठ पॉइंट आठ छह एकड़ जमीन घोटाले के मामले में धन शोधन यानी मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है। अपनी गिरफ्तारी के पचहत्तर दिनों बाद सोलह अप्रैल को हेमंत सोरेन ने जमानत याचिका दायर की थी। फिलहाल वह रांची के होटवार जेल में बंद हैं। हाई कोर्ट ने जब पचपन दिन बीत जाने के बाद भी इस पर अपना फैसला नहीं सुनाया तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। शिक्षा विभाग के फैसले से बच्चे परेशान, एडमिशन के लिए भटक रहे इधर उधर। मैट्रिक परीक्षा पास कर इंटर में नामांकन लेने की तैयारी कर रहे छात्र छात्राओं की परेशानी इस बार बढ़ने वाली है। कॉलेजों में नामांकन लेना उनके लिए मुश्किल भरा काम होगा। इसका कारण है इंटर में नामांकन के लिए सीटों की संख्या घटाकर निर्धारित कर देना। किसी भी कॉलेज में निर्धारित सीट से अधिक नामांकन नहीं लिया जाएगा। न केवल गिरिडीह बल्कि पूरे Jharkhand के कॉलेजों में यह व्यवस्था लागू होने जा रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश और विभागीय बैठक में लिए गए निर्णय के आलोक में सीटों की संख्या का निर्धारण किया गया है।
देवघर को बिजली पानी संकट से मिलेगी मुक्ति। देवघर उपायुक्त विशाल सागर ने अधिकारियों से कहा है कि देवघर शहरी व ग्रामीण क्षेत्र में पेयजल आपूर्ति और विद्युत की समस्या नहीं हो, जनता को इन मूलभूत समस्या से परेशानी नहीं हो, व्यवस्था को सुदृढ़ व दुरुस्त रखे। पेयजल व विद्युत आपूर्ति से जुड़ी शिकायतों के समाधान हेतु बनाए गए कॉल सेंटर में आने वाली समस्याओं का लगातार निराकरण करे। अधिकारियों से यह भी कहा गया है कि वह चौबीस घंटा में समस्या का समाधान करे। नगर निगम, विद्युत विभाग, पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल देवघर व मधुपुर के कार्यपालक अभियंता को इन सारी समस्याओं के समाधान को लेकर अलर्ट किया गया है। बता दें, उन्होंने कहा है कि चापाकल की मरम्मत हो, पाइपलाइन जलापूर्ति योजना, पंप हाउस की चर्चा में करौ प्रखंड में सड़क निर्माण की वजह से पेयजल आपूर्ति पाइपलाइन के क्षतिग्रस्त हिस्सों को तत्काल मरम्मत करने का निर्देश दिया गया है। बर्ड फ्लू को लेकर धनबाद में भी अलर्ट, विभाग ने दिया सख्त निर्देश। बीते दिनों रांची में हुई बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद से रांची समेत धनबाद के लोग भी चिकन खाने से परहेज करने लगे हैं। बर्ड फ्लू की धमक और लोगों की बढ़ती चिंता को देखते हुए धनबाद जिला पशुपालन विभाग अलर्ट मोड पर आ गया है। शहर के पोल्ट्री फार्म सहित अन्य पक्षियों पर निगरानी को लेकर प्रखंड एवं जिला स्तरीय सात सदस्यीय रैपिड रिस्पॉन्स टीम का गठन किया गया है। कहीं भी किसी पक्षी या मुर्गियों के मरने की सूचना आने पर इसकी जांच की जाएगी। वहीं धनबाद वासियों के लिए अच्छी बात यह है कि अब तक धनबाद में बर्ड फ्लू का एक भी मामला नहीं आया है। हालांकि इसकी आहट और लोगों की चिंता को देखते हुए जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर आलोक कुमार सिन्हा ने लोगों को चिंता मुक्त करते हुए कहा है कि लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। गिरिडीह में हेमंत सोरेन को लेकर भावुक हो गई कल्पना सोरेन। Jharkhand में गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने सोमवार को नामांकन भर दिया है। इसके बाद वह गांडे विस उपचुनाव को लेकर पपरवा टांड में आयोजित चुनावी सभा को संबोधित करने पहुंची। कल्पना सोरेन ने जोहार से संबोधन शुरू किया। उन्होंने कहा है कि यहाँ आज के दिन जिनकी कमी है वह है हेमंत जी। वह जेल के चारदीवारी के भीतर हैं, लेकिन उनकी सोच को कोई कैद नहीं कर सकता। कल्पना ने जेल का ताला टूटेगा हेमंत सोरेन छूटेगा का नारा भी लगाया और कहा है कि इस भावना को अपने अंदर दबा कर रखे। उन्होंने कहा है कि मैं बहुत भाग्यशाली हूं कि बाबा का प्रतिबिंब हेमंत जी में दिखती हूं। गांडे झामुमो का ताज है। गांडे के साथ गिरिडीह गुरु जी के कर्मभूमि रही है। इन्होंने अपना जीवन लगाया है। इंदौर में कांग्रेस उम्मीदवार के नाम वापस लेने पर Jharkhand सीएम का ट्वीट वायरल। सूरत में भारतीय जनता पार्टी के एक प्रत्याशी के निर्विरोध सांसद चुने जाने के बाद मध्य प्रदेश के इंदौर में कांग्रेस उम्मीदवार के नामांकन वापस लेने के मुद्दे पर Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने एक ट्वीट किया है। Jharkhand के सीएम का यह tweet social media site X पर वायरल हो गया है। लोग तरह तरह के कमेंट कर रहे हैं।
बता दें, Jharkhand के Cm champai Soren ने ट्वीट किया है कि पहले अरुणाचल में दस विधायक निर्विरोध, फिर खजुराहो में नामांकन रद्द, उसके बाद सूरत में निर्विरोध, अब इंदौर में निर्विरोध। वहीं एक्स पर सीएम ने आगे लिखा है, सूरत में बीएसपी उम्मीदवार को क्राइम ब्रांच ने मोबाइल लोकेशन के आधार पर तलाश करके जबरन होटल पहुंचाया था। चंपाई सोरेन ने यह भी लिखा है कि इंदौर के कांग्रेस उम्मीदवार अक्षय कांति बम के सत्रह साल पुराने केस में तीन दिन पहले धारा तीन सौ सात जोड़ी गई। इसका अर्थ यह हुआ है कि साम दाम दंड भेद किसी भी हद तक जाकर जनता के अधिकारों का दमन करके सत्ता के शीर्ष तक पहुंचना ही इनका यानी भाजपा का एकमात्र लक्ष्य है। हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाला मामले में पांच आरोपियों को जेल। हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाला मामले में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता अंतु तिर्की समेत पांच आरोपियों को पीएमएलए कोर्ट ने सोमवार को जेल भेज दिया है। इन सभी लोगों को रांची के बड़गाई अंचल की आठ पॉइंट पाँच एकड़ जमीन के दस्तावेज से छेड़छाड़ करने का आरोप है। बता दें, बड़गाई अंचल की आठ पॉइंट पाँच एकड़ जमीन घोटाला मामले में झामुमो नेता अंतु तिर्की के अलावा विपिन सिंह, इरशाद, प्रियरंजन सहाय व अफसर अली को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। इनकी पुलिस रिमांड खत्म होने के बाद पीएमएलए कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने सभी को न्यायिक हिरासत में होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा भेज दिया है। भाजपा प्रत्याशी ढुलू महतो आज करेंगे नामांकन। धनबाद लोकसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी सह बागमारा विधायक ढुलू महतो मंगलवार को यहां नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। उनके नामांकन कार्यक्रम के दौरान राजस्थान के सीएम भजन लाल शर्मा, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी, आजसू प्रमुख सुदेश महतो समेत कई बड़े नेता शामिल होंगे। बता दें, भाजपा धनबाद लोकसभा क्षेत्र के प्रभारी सुरेश साव, संयोजक सत्येंद्र कुमार ने सोमवार को यहां प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि नामांकन के बाद पार्टी प्रत्याशी एवं वरिष्ठ नेता रोड शो करेंगे। रोड शो मेमको मोड़ से लेकर गोल्फ ग्राउंड तक होगा। पाँच लाख में बेच दी गई किशोरी, भाई ने लगाई न्याय की गुहार। गिरिडीह के परसन ओपी क्षेत्र में स्थित सलयडीह की पंद्रह वर्षीय एक छात्रा को पाँच लाख रुपए में बेच देने का मामला सामने आया है। यह छात्रा एक स्कूल में आठवीं कक्षा में पढ़ती है। छात्रा के भाई ने खोरी महुआ के एस डी ओ समेत कई अधिकारियों को पत्र लिखकर न्याय की गुहार लगाई है। भाई का कहना है कि उसके पिता शराब पीते हैं और गांव के ही कुछ बिचौलियों ने मिलकर मेरी बहन को उत्तर प्रदेश के रहने वाले एक युवक के पास बेच दिया। उसका कहना है कि कुछ लोगों ने उनकी बहन की जबरन शादी करा दी है और शादी के आड़ में लड़की की खरीद बिक्री की गई। इस संबंध में उन्होंने पर्सन ओ पी में भी लिखित शिकायत की है, परंतु अभी तक किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं की गई है।
स्वास्थ्य मंत्री के फर्जी हस्ताक्षर से जारी हुआ पत्र, प्राथमिकी दर्ज। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के फर्जी हस्ताक्षर से जारी पत्र मामले में दस माह बाद डोरंडा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। मंत्री के आपत सचिव ओम प्रकाश सिंह ने हैदराबाद की company Medicity health care service private limited के खिलाफ सत्ताईस अप्रैल को प्राथमिकी दर्ज कराई है। इसमें कंपनी को आवंटित कार्य के अनुबंध विस्तार देने के लिए बैठक करने की बात कही गई थी। पत्र पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का फर्जी हस्ताक्षर होने का आरोप लगाया गया है। प्राथमिकी के अनुसार चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को जारी पत्र में बाईस जुलाई दो हज़ार तेईस को दोपहर तीन बजकर तीस मिनट तक उक्त कंपनी को आवंटित कार्य के अनुबंध विस्तार के विचार विमर्श को लेकर विभागीय पदाधिकारी के साथ कार्यालय कक्ष में बैठक बुलाने की बात कही गई है। राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग आज से नौ मई तक होगा आयोजन। मोराबादी के मरांग गोप के Jaipal Singh astroturf hockey stadium में मंगलवार से एक बार फिर से हॉकी का रोमांच शुरू होने वाला है। यहां राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग के पहले चरण का आगाज होने वाला है, जिसमें देश भर की खिलाड़ी जलवा बिखेरने के लिए तैयार हैं। हॉकी Jharkhand की मेजबानी में नौ मई तक होने वाली इस पहली लीग के लिए देश की शीर्ष आठ टीमें रांची पहुंच चुकी है और सोमवार को सभी टीमों ने एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में अभ्यास भी किया है। मेजबान Jharkhand का पहला मुकाबला मिजोरम के साथ रात आठ बजे से होगा। वहीं इस लीग का उद्घाटन मुख्य अतिथि भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक संदीप प्रधान व अति विशिष्ट अतिथि खेल सचिव मनोज कुमार करेंगे। इंटर के शिक्षकों व कर्मचारियों ने राज्यपाल से नामांकन शुरू करने को लगाई गुहार। Jharkhand अंगीभूत महाविद्यालय इंटरमीडिएट अनुबंध शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारी मोर्चा ने राज्यपाल सह कुलाधिपति सी पी राधाकृष्णन को ज्ञापन के माध्यम से अंगीभूत कॉलेजों में सत्र दो हज़ार चौबीस छब्बीस में नामांकन लेने की अनुमति देने के लिए गुहार लगाई है। मोर्चा के अध्यक्ष शालिनी नाग, महासचिव डॉक्टर रामानुज पांडे, कोषाध्यक्ष डॉक्टर अंजनी कुमार झा ने ज्ञापन में कहा है कि मैट्रिक परीक्षा फल प्रकाशन के बाद नए छात्रों का इंटर प्रभाग में नामांकन की अनिवार्यता समय की मांग है, वहीं क्षेत्र की आवश्यकता है। राज्य सरकार ने पूर्व में ही निर्णय लिया है कि अगले दो तीन सालों के बाद चरणबद्ध तरीके से सीटों की संख्या कम करते हुए इंटरमीडिएट शिक्षा को पूरी तरह से अलग किया जाएगा। रांची विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को नामांकन लेने की अनुमति भी प्रदान कर दी, लेकिन तेईस अप्रैल को पुनः अधिसूचना जारी कर बीस अप्रैल की अधिसूचना रद्द करते हुए नामांकन पर रोक लगा दी है। छह मई को राहुल गांधी आएंगे Jharkhand. कांग्रेस के स्टार प्रचारकों की लंबी चौड़ी सूची बनी हुई है और अब एक एक करके सभी मैदान में दिखने लगेंगे। शुरुआत राहुल गांधी से होगी, जो छह मई को बसिया में एक जनसभा को संबोधित करेंगे।
पहले इसके लिए पाँच मई की तिथि निर्धारित थी, लेकिन इसमें परिवर्तन करते हुए छह मई की तिथि निर्धारित की गई है। स्टार प्रचारकों में से पहली सभा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की होगी। बता दें, राहुल गांधी की सभा में Jharkhand के तमाम सीनियर कांग्रेस नेताओं का जुटान होगा। इसके अलावा विभिन्न क्षेत्रों से उम्मीदवार बनाए गए नेताओं को भी मंच पर जगह मिलेगी। Jharkhand में विकास विरोधी है कांग्रेस, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि कांग्रेस पूरी तरह विकास विरोधी और Jharkhand विरोधी है। Jharkhand भाजपा की देन है। कांग्रेस और Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने तो Jharkhand आंदोलन के नाम पर सौदेबाजी और इसे बेचने का काम किया है। पचास से साठ वर्ष के शासनकाल में भी कांग्रेस ने अलग Jharkhand राज्य नहीं बनाया। भाजपा ने अलग राज्य का वादा किया था और तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने अलग राज्य दिया। कांग्रेस से Jharkhand का कभी भला नहीं हो सकता। मरांडी सोमवार को तोरपा विधानसभा क्षेत्र के सोय बगीचा बानो में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। पलामू से नौ उम्मीदवार चुनाव मैदान में, दो ने लिए नाम वापस। पलामू लोकसभा निर्वाचन के तहत सोमवार को नाम वापसी के अंतिम दिन ग्यारह उम्मीदवारों में से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के अभय कुमार व भागीदारी पार्टी के सत्येंद्र कुमार पासवान ने अपना नाम वापस ले लिया है। अब नौ अभ्यर्थी चुनाव मैदान में रह गए हैं, जिनके लिए तेरह मई को वोट डाले जाएंगे। इस दिन पलामू लोकसभा के लिए बाईस लाख तैंतालीस हजार चौंतीस मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। बता दें, मतदान सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक होगा। चौबीस सौ छब्बीस मतदान केंद्र बनाए गए हैं। कई मतदान केंद्रों पर वेब कास्टिंग की सुविधा भी होगी। वहीं नाम वापसी उम्मीदवारों की संख्या एवं चुनाव तैयारी को लेकर जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि रंजन एवं पुलिस अधीक्षक रिश्मा रमेशन ने सोमवार की शाम समाहरणालय में संयुक्त रूप से प्रेस को संबोधित किया है। देश में मोदी लहर, Jharkhand की चौदह सीटें जीतेगी बीजेपी, एमपी सीएम। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने उनतीस अप्रैल को भाजपा प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरे कार्यकाल में भगवान कृष्ण भी मुस्कुराएंगे। उन्होंने कहा है कि भाजपा सरकार के दृढ़ संकल्प के कारण ही अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर का निर्माण हो पाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के कार्यकाल में शाहबानो मामले में भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था। कांग्रेस ने इसे लागू करने के बजाय संसद में विधेयक लाकर इसे पलट दिया था। वहीं माननीय न्यायालय के फैसले को लागू करने का संकल्प और इच्छा शक्ति सिर्फ भारतीय जनता पार्टी में ही है। वहीं डॉक्टर यादव ने कहा है कि चुनाव की बेला शुरू हो गई है। हम सब जानते हैं कि चुनाव हर पाँच साल बाद होता है। यह चुनाव बाकी के चुनाव से अलग हटकर है। इस चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी की भूमिका को देश के साथ साथ पूरी दुनिया देख रही है।
सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दी पूजा सिंघल को बेल। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपी निलंबित आई ए एस पूजा सिंघल की जमानत अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सभी पक्षों को सुनने के बाद शीर्ष अदालत ने उन्हें बेल देने से इनकार करते हुए उनकी जमानत अर्जी खारिज कर दी है। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस संजीव खन्ना, जस्टिस दीपांकर दत्ता और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज की खंडपीठ में पूजा सिंघल की बेल पर सुनवाई हुई। पूजा सिंघल की ओर से वरीय अधिवक्ता सिद्धार्थ लूथरा ने बहस की, वहीं ई डी की ओर से A S G S V Raju ने बहस की है। बता दें, पिछले वर्ष बारह अप्रैल को मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपी निलंबित आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल ने रांची ई डी की विशेष कोर्ट में सरेंडर किया था। झारखंड वोटर अवेयरनेस कॉन्टेस्ट में तीन भाई बहन को मिला पुरस्कार। वोटर जागरूकता को लेकर शहर के तीन भाई बहन द्वारा बनाई शॉर्ट फिल्म एक वोट की कीमत को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी Jharkhand की ओर से सोमवार को रांची स्थित मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय में पुरस्कृत और सम्मानित किया गया। तीनों बच्चों में रुचिका नारायण, राघव श्रीवास्तव और चिराग श्रीवास्तव शामिल हैं। तीनों बच्चों ने भविष्य में आर्थिक जरूरतों को पूरा करने के लिए एक एक रुपए की बचत को केंद्र बिंदु में रखते हुए उन्होंने एक एक वोट के महत्व को फिल्म में दिखाने का प्रयास किया है। इस फिल्म को उन्होंने वोटर अवेयरनेस कॉन्टेस्ट में एंट्री कराया था, जिसके आधार पर एक वोट की कीमत फिल्म स्पेशल मिशन के लिए पुरस्कृत किया गया है। धनबाद के दुकानदार वोट का बहिष्कार करेंगे। धनबाद नगर निगम के नोटिस के बाद पुलिस लाइन धनबाद के फुटपाथ दुकानदारों का गुस्सा फूट पड़ा है। दुकानदारों ने सोमवार को पुलिस लाइन में अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया। रोजी रोटी छीनी तो होगा वोट का बहिष्कार लिखी तख्तियों लेकर दुकानदारों ने निगम का विरोध किया है। मालूम हो कि कुछ दिन पहले नगर निगम ने पुलिस लाइन के मीट, मछली, फल व अन्य दुकानदारों को दुकान हटाने का नोटिस दिया था। पथ विक्रेता समन्वय समिति के श्यामल मजूमदार ने कहा है कि निगम ने पुलिस लाइन के फुटपाथ दुकानदारों को हटाने का मौखिक आदेश दिया है। उन्हें कहा है कि कोहिनूर मैदान में बने वेंडिंग जोन में जाकर दुकानें लगाएं, जिसका सभी फुटपाथ दुकानदारों विरोध कर रहे हैं। कल्पना सोरेन ने चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। गांडे विधानसभा उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी कल्पना मुर्मू सोरेन ने सोमवार को नामांकन दाखिल करने के बाद शाम को बेंगा बांध में चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। झामुमो की महिला कार्यकर्ताओं ने कल्पना सोरेन का स्वागत परंपरागत तरीके से किया है। कल्पना ने कहा है कि Jharkhand में इंडिया गठबंधन की स्थिति मजबूत है। इक्कीस अप्रैल को रांची में आयोजित उलगुलान न्याय महारैली में गठबंधन की लहर स्पष्ट दिखी। लोकसभा चुनाव में Jharkhand सहित पूरे देश में इंडिया गठबंधन अच्छे परिणाम देगा। अब केंद्र में सत्ता पलटने वाली है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.